Now we will take the topic nutrients in some common food items. अब कुछ फूड आइटम्स में न्यूट्रिएंट्स कौन-कौन से होते हैं? Each food item that you eat has several nutrients. बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हमारे, अ, फूड में होते हैं जो हम खाते हैं। सम इन ग्रेटर क्वांटिटी, किसी किसी में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं और किसी में बहुत कम होते हैं। The following will give you an idea of the amount of major nutrient in some food that you eat every day. अच्छा, अभी तक तो हमने पढ़ा कि किसी में बहुत ज़्यादा होते हैं न्यूट्रिएंट्स और किसी में कम होते हैं, लेकिन कुछ फूड आइटम्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कौन से फूड आइटम्स ऐसे जिनमें बिल्कुल भी न्यूट्रिएंट्स नहीं होते। फर्स्ट इज सीरियल्स। सीरियल्स यानी अनाज, वो कौन से? वीट, राइस। वीट गेहूं को बोलते हैं और राइस चावल। इनमें सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स होता है। कितना होता है? सेवेंटी परसेंट। सेवेंटी परसेंट कार्बोहाइड्रेट्स होता है। बहुत कम प्रोटीन होता है, कितना? टेन परसेंट के अराउंड, और बहुत ही कम वो भी मिनरल्स एंड विटामिन्स होते हैं। Cereals are therefore eaten with every meal. फिर भी हम सीरियल्स, हम गेहूँ डेली खाते हैं, हमें पता है, हम चपाती, पराठा या कुछ भी आप लोगों को जो पसंद है गेहूँ का, वो सब आप डेली ऑलमोस्ट खाते हैं, डेली का, अ, लेते हैं क्योंकि ये हमें एनर्जी देता है। You must get most of energy from carbohydrates. ज़्यादातर एनर्जी हमें कार्बोहाइड्रेट से ही मिलती है जो हम डेली डाइट में अपना इंक्लूड करते हैं। Next is sugar is hundred percent carbohydrates. Sugars हमने पी-, पीछे भी पढ़ा था स्टार्टिंग में ही चैप्टर के कि शुगर से हमें सबसे ज़्यादा एनर्जी और बहुत क्विक एनर्जी मिलती है, बट बहुत ज़्यादा शुगर खाना भी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। पल्सेस में यानी दालें, मसूर की दाल, अरहर की दाल, उड़द की दाल, बहुत सारी दालें होती है, वो आप अपने घर में मम्मा से पूछिएगा। देयर आर लेस कार्बोहाइड्रेट्स, उनमें कार्बोहाइड्रेट्स कम होता है लेकिन उनमें प्रोटीन्स ज़्यादा होता है और वो उसमें विटामिन्स एंड मिनरल्स भी होता है। प्रो-, पल्सेस सबसे ज़्यादा प्रोटीन का सोर्स होता है और जो स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन डाइट पर है वो उन्हें अपना प्रोटीन को पूरा करने के लिए डाइट में पल्सेस लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और जो नॉन वेजिटेरियन है वो कहाँ से ले सकता है? फिश, मीट और एग से प्रोटीन्स वो अच्छे, अ, मात्रा में ले सकते हैं। They also provide you with fats, लेकिन इस प्रोटीन के साथ हमें इन्हीं सबसे फैट भी मिलता है। Milk and milk products are rich in mineral calcium. Milk में और मिल्क प्रोडक्ट्स में कैल्शियम बहुत ज़्यादा होता है जो कि हमारे बोन्स और टीथ के लिए बहुत अच्छा है।
और इससे हमें विटामिन्स भी मिलते हैं। कैरेट्स जो गाजर होती है उसमें विटामिन ए बहुत ज़्यादा होता है, जो हमारी आईज़ के लिए सबसे अच्छा होता है। पालक, स्पिनच और कैबेज वो विटामिन्स और मिनरल्स का बहुत अच्छा सोर्स है। वहाँ से आपको कहाँ क्या मिलेगा, इन दोनों को आप अपनी फूड में इंक्लूड करेंगे तो वो रफेज का एक सोर्स है, वहाँ से रफेज मिलेगा। क्लैरिफाइड बटर, जिसे हम घी, घी हम घरों में डेली अपने फूड में इंक्लूड करते हैं, बटर ऑयल, ये हंड्रेड परसेंट फैट होते हैं और हमें अपनी डाइट में इसे बट लिमिटेड अमाउंट में ही इंक्लूड करना चाहिए, लेकिन डेली इंक्लूड करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी होता है। Food can be divided into following groups. अब कौन-कौन से फूड को हम कैसे कैसे ग्रुप्स में डिवाइड कर सकते हैं? फूड रिच इन कार्बोहाइड्रेट, जो कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स जिनमें ज़्यादा है उससे हमें एनर्जी मिलती है, तो वो कौन से फूड हो गए? Energy giving foods. Next is food rich in proteins, जिनमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा है और जो हमारी बॉडी को ग्रो करने में हेल्प करते हैं, तो वो कौन से हो गए? Body building foods. अब नेक्स्ट आता है जिसमें विटामिन्स एंड मिनरल्स बहुत ज़्यादा है फूड में, और वो प्रोटेक्टिव फूड हो गए क्योंकि वो हमें बहुत सारी बीमारियों से बचाते हैं। I, I hope it is clear to you all of you. Next we will start a balanced diet. Balance diet क्या होती है? बैलेंस डाइट हम अक्सर सुनते आ रहे हैं और बहुत से बच्चों को ये पता भी होगा, बट स्टिल बैलेंस डाइट जिसमें आपको सभी न्यूट्रिएंट्स एक प्रॉपर अमाउंट में मिल पाएंगे डेली डाइट में, वही बैलेंस डाइट होती है। To remain healthy you need all the nutrients in the right amounts. No single, किसी एक, किसी एक फूड आइटम से आपको सारे न्यूट्रिएंट्स एक साथ नहीं मिल सकते। इसी वजह से हमें एक कॉम्बिनेशन यानी हर तरीके का फूड आइटम को हमें अपनी डाइट में, आ, शामिल करना पड़ता है। अब इसकी डेफिनेशन क्या है? A balanced diet is one that contains the proper amount of each nutrient. Her nutrient का एक प्रॉपर अमाउंट जिस प्लेट में आ रहा है या डाइट में आ रहा है उसी को हम बैलेंस डाइट कहते हैं। However, a balanced diet is not the same for ever, everyone. जबकि ये जो बैलेंस डाइट है वो सभी के लिए एक जैसा नहीं हो सकता। किसी का बहुत ज़्यादा, अ, फिज़िकल वर्क है, मेहनत का काम है, किसी का बहुत ज़्यादा पढ़ने का लिखने का काम है तो उनका मेंटल वर्क हो गया, किसी का कोई और काम है, तो सबकी डाइट अलग-अलग होनी चाहिए।
जैसे फर्स्ट आ रहा है चाइल्डहुड में छोटा सा बच्चा होता है, वो बहुत तेज़ी से बढ़ता है, उसकी बॉडी तेज़ी से बढ़ती है, तो उसे प्रॉपर प्रोटीन की ज़रूरत है, तो उसकी डाइट में प्रोटीन ज़्यादा होना चाहिए। नर्सिंग मदर्स हैं जो न्यू न्यू ममा बनी हैं या प्रेग्नेंट वुमेन हैं, उन्हें भी बहुत ज़्यादा प्रोटीन की ज़रूरत है जिससे कि वो बेबी को अच्छे से ग्रो कर पाए, तो उनकी भी डाइट में प्रोटीन बहुत ज़रूरी है। लेकिन जो हार्ड वर्किंग लेबर्स होते हैं, जो मज़दूर होते हैं, बहुत ज़्यादा बोझा ढोने का भी काम जो करते हैं, जिनका बहुत ज़्यादा फिज़िकल वर्क होता है, उन्हें कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है कंपैरेटिव टू प्रोटीन्स। अब cooking of food. Food such as vegetable, cereals and meat are cooked before eating. हमेशा खाना आ, खाने से पहले उसे कुक करना यानी पकाना बहुत ज़रूरी होता है। कुकिंग करने से फूड सॉफ्ट हो जाता है, टेस्टी हो जाता है और इजी टू डाइजेस्ट होता है। और एक पॉइंट और, उसमें जो जर्म्स होते हैं वो भी किल हो जाते हैं। बट रॉन्ग कुकिंग मेथड, लेकिन अगर गलत तरीके से खाना बनाया जा रहा है तो वो सारे ज़्यादातर न्यूट्रिएंट्स को डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। Vegetables and fruit should not be washed after cutting और पीलिंग देम। वेजिटेबल्स और फ्रूट्स को काटने के बाद या छीलने के बाद, पील मतलब उसका छिलका उतारना, छीलने के बाद में नहीं धोना चाहिए क्योंकि उनके सारे न्यूट्रिएंट्स पीलिंग के बाद वो ख़त्म हो जाते हैं। इसीलिए हमेशा फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को काटने और पील करने से पहले ही वॉश करना चाहिए, या आप अपने घर में अपनी मदर्स को ज़रूर बताइएगा। This result in the loss of some vitamins and minerals. Washing rice and pulses repeatedly also result. बार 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 अगर दालों को और चावल को भी धोया जाए, वॉश करा जाए, तो वो भी अपना विटामिन्स एंड मिनरल्स को लूज़ कर देते हैं, खो देते हैं। Food should be cooked. Food should be cooked in just enough water. Enough water में ही फूड को कुक करना चाहिए, मतलब जितनी फूड को रिक्वायरमेंट है पानी की उतना ही पानी डाल के कुक किया जाना चाहिए। अगर उसमें cooking in too much water, उसके बाद में अगर क्या होगा, आपने पानी ज़्यादा डाल दिया, कुक कर लिया, लेकिन उसके बाद आप उस एक्स्ट्रा पानी को फेंक रहे हैं तो उसमें ज़्यादातर न्यूट्रिएंट्स बाहर निकल जाते हैं। Vitamin C gets destroy during cooking. Vitamin C cook करने के बाद में पूरा विटामिन सी डिस्ट्रॉय हो जाता है क्योंकि वो हीट में डिस्ट्रॉय होने की टेंडेंसी उसकी होती है। We should therefore eat raw fruits. इसी वजह से हमें विटामिन सी के जितने भी रॉ फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं हमें उन्हें रॉ ही खाना चाहिए। रॉ से मतलब कच्चा ही खाना चाहिए, विदाउट कुकिंग।
Now most important is deficiency disease. जो अब तक हम पीछे पढ़ते आ रहे हैं वो एग्जैक्टली में क्या-क्या हैं, कौन-कौन सी डेफिशिएंसी डिजीज़ हैं। Many peoples in the world can not afford a balance diet. बहुत से लोग हैं जो बहुत गरीब हैं और उन्हें वो प्रॉपर अमाउंट का फूड नहीं मिल पाता जो वो एक बैलेंस डाइट में ले सकते हैं गरीबी की वजह से। Some others do not get balance diet because of wrong food habit. किसी किसी को ख़राब खाना खाने की आदत होती है। ख़राब खाना खाने से मतलब जैसे कोई कोई नूडल्स, चाउमीन, बर्गर्स, पिज़्ज़ा यही पसंद करता है, तो क्या उन्हें हेल्दी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं? नो, नेवर, कभी भी नहीं। For example many children do not eat green vegetables. बहुत से बच्चे ग्रीन वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं जो कि विटामिन और मिनरल से भरे हुए हैं। बहुत से लोग गलत तरीके के खाने की हैबिट रखते हैं, कुक करने की हैबिट रखते हैं, जिससे की वजह से बहुत सा न्यूट्रिएंट्स फूड में से ख़त्म हो जाता है। People who do not get the right amount of all nutrients from their food suffer from deficiency disease. अब जिन पीपल को, जिन लोगों को अच्छी अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाता है या वो फूड नहीं खा पाते हैं, वो डेफिशिएंसी डिजीज़ के शिकार हो जाते हैं या वो सफ़र करने लगते हैं उस पर। The effects of the deficiency of different nutrients are discussed below. अब डेफिशिएंसी ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, अगर कार्बोहाइड्रेट्स की डेफिशिएंसी हो जाए तो क्या होता है, वो कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। Most of the energy we need comes from carbohydrates. Carbohydrate से हम बार बार, अब, अब तक तो आपको लर्न भी हो गया होगा कि कार्बोहाइड्रेट से हमें एनर्जी मिलती है। तो क्या है, about 320 gram of cereals can provide 12 year old, 12 साल के एक बच्चे को कितना ग्राम सीरियल मिलना चाहिए जिससे कि उसे पर डे में इतनी एनर्जी मिल पाए। If your diet gives less energy than required by our body, by your body, it is deficient in carbohydrates. People with carbohydrate deficiency in their diet are weak and do not have enough stamina. जिनमें कार्बोहाइड्रेट्स की कमी हो जाती है उन लोगों में हर समय थकान बनी रहती है, उनका स्टेमिना बहुत डल हो जाता है और वो बहुत ज़्यादा वीक भी हो जाते हैं और वो बहुत ज़्यादा फिजिकल और मेंटल स्ट्रेन भी नहीं ले पाते हैं। Eating too much of carbohydrates, वो भी अगर बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स भी ले लिया, सोचा हमने कि हम एनर्जी तो मिल ही रही है, ज़्यादा से ज़्यादा ले लो और एनर्जी लेते जाओ, लेन, लेकिन वो भी कहीं ना कहीं हेल्थ को प्रॉब्लमेटिक बना देगी, वहाँ पर भी बीमारियाँ खड़ी हो जाएंगी। Most of the extra carbohydrates Are converted and stored as fat. अब ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स ले लिया तो उसके बाद क्या हो गया, वो फैट में कन्वर्ट हो जाएगा और बॉडी में जमा हो जाएगा। इसकी वजह से क्या होगा, ओबेसिटी यानी मोटापा बढ़ने लगेगा। Overweight people are not very active, और जो फैटी होते हैं, ओवरवेट होते हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं होते और ज़्यादातर वो बीमारियों में घिरे रहते हैं, जैसे कि हार्ट की बीमारी। अब प्रोटीन्स एंड फैट्स, प्रोटीन्स और फैट्स की कमी से क्या हो जाता है? प्रोटीन और फैट्स की कमी से अब kwashiorkor, kwashiorkor is a disease caused by protein deficiency. ये बच्चों में होता है जिनमें प्रोटीन की बहुत ज़्यादा कमी होती है। उनका स्टमक स्वेलन हो जाता है यानी सूज जाता है और लेग्स बहुत ज़्यादा पतली पतली हो जाती है, बहुत थिन हो जाती है और स्किन भी बहुत पैची पैची हो जाती है, धब्बे वाली हो जाती है। It is if the disease is not treated in time, अगर उनकी ये ट्रीटमेंट टाइम पर नहीं किया जाता है तो मेंटल और फिज़िकल ग्रोथ पर बच्चों की इफ़ेक्ट पड़ेगा और उनका मेंटल और फिज़िकल ग्रोथ कम होने लगेगा या धीरे होने लगेगा। मेरिस्मस, ये डिजीज़ डेफिशिएंसी प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स की वजह से बच्चों में होता है। चाइल्ड किस टाइप का हो जाएगा, बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा, थिन हो जाएगा, that loses folds of skin. जैसे यहाँ पर स्किन में फोल्ड्स आनी स्टार्ट हो जाती है, मतलब स्किन इतनी ज़्यादा लूज पड़ जाएगी जो कि हम उसकी बॉडी पर देख सक पाएंगे। विटामिन्स और मिनरल्स की डेफिशिएंसी से क्या होगा? Vitamins are called essential nutrients because they are necessary for the normal development and functioning of the body system. Body system की प्रॉपर फंक्शनिंग और डेवलपमेंट के लिए विटामिन्स और मिनरल्स हम सबको पता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और जिससे कि बॉडी एक्टिविटी हम प्रॉपर वे में कर पाए। Each vitamin is needed for a specific purpose. Her vitamin का जो हमने पीछे अभी टेबल पढ़ी थी उसमें हमने हर विटामिन का अलग-अलग पर्पस था उसका, कोई किसी चीज़ में फ़ायदा पहुंचा रहा है, कोई किसी चीज़ में फ़ायदा पहुंचा रहा है। Deficiency of one or more vitamins, लेकिन अगर एक या एक से ज़्यादा विटामिन्स की अगर कमी हो जाए बॉडी में तो कई तरीके की बीमारियां स्टार्ट हो जाती हैं। These diseases सीधा कहाँ पर इफ़ेक्ट करेंगी ये बीमारियां? Eyes, skin, bone, hair, generally growth of the baby, teeth, इन सब में करेंगी। अगर आपको ये फिर वापस से रिवाइज़ करने के लिए आप उस टेबल को ज़रूर रीड करिएगा, वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टेबल है।
Next is like vitamins, minerals are needed by the body in very small amounts. Vitamins और मिनरल्स, विटामिन्स की तरह मिनरल्स को भी स्मॉल अमाउंट की ही बॉडी में ज़रूरत पड़ती है। वो बॉडी में they are supplied to our body in the form of salt by various food. Various food यानी जो भी आप खाना खाते हैं सभी में सॉल्ट होता है, बिना सॉल्ट का तो हम कोई खाना ना बनाते हैं ना खाते हैं। तो वो जो मिनरल्स होता है वो सॉल्ट की ही थ्रू पूरी बॉडी में पहुंचता है। Deficiency of minerals in the body causes deficiency disease. ये इसकी भी टेबल आपकी बुक में मैंने पीछे कराई है, आप उसे ज़रूर लर्न करना। Let us study in detail about the deficiency. अब इसके बारे में हम पढ़ते हैं कि क्या-क्या डेफिशिएंसी डिजीजेस हो जाती है मिनरल्स की कमी से भी। जैसे विटामिन्स की और मिनरल्स दोनों का हम साथ में लेंगे। Scurvy, scurvy is a disease due to the lack of vitamin C. Vitamin C की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। उसके सिम्टम्स क्या हो जाते हैं? स्वेलिंग आने लगती है और गम्स में से ब्लीडिंग आने लगती है, यानी खून आने लगता है, और वाउंड भी पूरी तरह से जल्दी ठीक नहीं हो पाता। In the sixteenth and seventeenth century sailor who went on long voyage, voyage मतलब होता है सफ़र पे जाना, वो फ्रॉम दिस, uh, डिजीज़, उसमें, uh, वो इस बीमारी से, uh, मतलब उसे ये बीमारी हो गई थी, इस सेंचुरी की बात बता रहे हैं वो। As they did not get, क्योंकि उसे क्या फ्रेश फ्रूट्स नहीं मिल पाए थे उस टाइम की, जो वो उस टाइम की ट्रैवलिंग में था उस टाइम पे वो फ्रेश फ्रूट उसे नहीं मिल पाया, जिसकी वजह से उसे विटामिन सी नहीं मिल पाया और उसे ये बीमारी हो गई। In the year 1747 a doctor named James Lind, James Lind नाम के डॉक्टर ने डिस्कवर किया कि ये जो सेलर है अगर इसे लेमन्स और ऑरेंजेस दिए जाएँ तो ये इस बीमारी से बहुत जल्दी ठीक हो पाएगा। This led to the discovery that scurvy is the deficiency disease. इसी डिस्कवरी की वजह से पता चला था कि स्कर्वी बीमारी विटामिन सी की डेफिशिएंसी की ही वजह से होती है। Next is rickets. Rickets is a disease of the bones. ये बोन्स की बीमारी होती है, जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, ये बच्चे को रिकेट्स की बीमारी पिक्चर में शो कर रखी है। In children suffering from rickets bone become soft and hence वो, ये देखिए बेटा, ये है आपका, इसमें जो पिक्चर दे रखी है बुक में, उसमें इसके पैर थोड़े से टिल्ट हो गए हैं या डी शेप हो गए हैं, और इसकी वजह से क्या हुआ, इसे रिकेट्स बीमारी हो गई है। बो लेग्स यानी बो की तरह से हो गए, पिजन टाइप चेस्ट हो जाती है और बेंडिंग ऑफ द स्पाइन या कमर जो होती है वो मुड़ने लगती है। ये कॉमन सिम्टम्स हैं रिकेट्स के, ये आपको ज़रूर लर्न करना है। There may also be pain in the bones, और बोन्स में भी पेन होना स्टार्ट हो जाता है। And loss of tooth enamel, और टूथ के, टीथ के जो वाइट पार्ट होता है वो भी घिसने लगता है या झड़ने लगता है। In adults bones become brittle. Brittle मतलब होता है चूरा चूरा होके गिरना, यानी एकदम से अचानक से टूट जाना और बहुत जल्दी फ्रैक्चर हो जाना। छोड़ थोड़ी सी ही ठसक लगती है तो एकदम से फ्रैक्चर यानी बोन टूट जाती है। Rickets is caused by the lack of vitamin D. Vitamin D की कमी की वजह से रिकेट्स बीमारी हो जाती है। और मैंने आपको बताया था नेचुरल सोर्स क्या है विटामिन डी का, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना बेटा। And the mineral calcium, lack of the mineral phosphorus. अब मिनरल फास्फोरस, फास्फोरस भी हमने पढ़ा था, उसकी वजह से बोन्स और टीथ की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। Next is anaemia is caused by the deficiency of iron. Anaemia बीमारी कैसे होती है? आयरन की अगर डाइट में कमी हो जाए तो। It is a disease in which there is deficiency of a substance जिसे कि हीमोग्लोबिन बोला जाता है। हीमोग्लोबिन यानी ब्लड, ब्लड में, ब्लड सेल्स में, ब्लड में अगर कमी हो गई, ब्लड की कमी हो गई तो उसमें एनीमिया बीमारी हो जाती है। Found in the red blood cells of our body. Because of this the blood is enable to carry the full supply of oxygen. इसकी वजह से क्या होगा, अगर खून की कमी हो गई बॉडी में तो वो ब्लड पूरी बॉडी में ऑक्सीजन प्रॉपरली सप्लाई नहीं कर पाएगा सेल्स को, तो उसकी वजह से क्या होगा, जब ऑक्सीजन उसके बॉडी को नहीं मिल पाएगा किसी पर्सन की, तो वो बहुत ज़्यादा पीला उसका येलो कलर का, हल्का येलो कलर का उसका लुक आ जाता है या फेस हो जाता है या कॉम्प्लेक्शन हो जाता है, और वो बहुत जल्दी थकान महसूस करने लगता है और उसका एपेटाइट भी लूज़ हो जाता है, यानी पाचन जो उसका डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो भी बहुत लूज़ हो जाता है। Another type of anemia result from the lack of vitamin B12. In this disease, अब vitamin B12 में क्या हो जाता है, रेड ब्लड सेल्स की फॉर्मेशन ही इफेक्ट कर जाती है, कम हो जाती है। Goiter, goitre is caused by the lack of mineral iodine. अगर आयोडीन की कमी हो जाए डाइट में तो गोइटर नाम की एक बीमारी हो जाती है, जिसमें कि जो गला होता है वो बहुत ज़्यादा स्वेल हो जाता है। तो थायराइड ग्लैंड, वो थायराइड ग्लैंड जो सिचुएटेड होते हैं नेक में, वहाँ पर स्वेलिंग आ जाती है बहुत ज़्यादा। और जिसे कि थायरॉक्सिन बोला जाता है, वहाँ पे जो केमिकल होता है जो एक बॉडी की ग्रोथ को कंट्रोल करता है, वो भी उसकी भी प्रोडक्शन कम हो जाती है। जो हमने पीछे आपको हार्मोन्स बताए थे, थायराइड हार्मोन्स, उसकी भी कमी हो जाती है। A child suffering from goiter shows slow or Retarded physical and mental growth. उसकी अगर किसी बच्चे को या किसी भी पर्सन को अगर ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है तो उसकी फिज़िकल और मेंटल ग्रोथ पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ता है। Goiter used to be common among people living in the Himalayan region in our country. ज़्यादातर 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 गोटायर किसमें होता है? जो हिमालयन रीजन में रहते हैं हमारी कंट्री में, जो पहाड़ों पर रहते हैं। As the iodine content of soil and water is low, क्योंकि वहाँ पर जो मिट्टी है और पानी है वहाँ पर उसमें आयोडीन की कमी होती है। However, consumption of iodized salt has helped to reduce the incidence of goiter. अगर आयोडाइज्ड सॉल्ट को कंजम्पशन में लिया जाए या कंज्यूम किया जाए या फिर उसे हम अपने खाने में यूज़ करें तो इसकी वजह से गोटायर को हम रोक सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आपका चैप्टर फिनिश हो चुका है।